दोस्तों, आज की कहानी है, क्या तुम मुझे स्कूटी चलाना सिखाओगी? दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। रूपल को आज ऑफिस जल्दी पहुंचना था। वो ऑटो रिक्शा का इंतजार कर रही थी। एक तो ऑफिस जाने के लिए वो लेट हुई जा रही थी, कोई ऑटो रिक्शा भी उसे नहीं मिल रहा था। कुछ देर पैदल चलने के बाद उसे ऑटो रिक्शा मिला। भैया जल्दी चलो, मुझे ऑफिस के लिए देर हो रही है। उसने पता बताया ऑफिस का और बैठ गई ऑटो रिक्शा में। जल्दी से पैसे देकर हड़बड़ी ऑफिस में पहुंची। ये क्या रूपल, तुम आज फिर से लेट आई हो? ऑफिस मैडम आज लेट हो गया। अगली बार से जरूर समय पर आ जाया करूंगी। नहीं रूपल, मैं तुम्हारा रोज का नाटक हो गया है, समय से ऑफिस नहीं आती हो। रूपल के ऑफिस की मैडम ने गुस्से से रूपल को कहा। रूपल चुपचाप अपना मुंह नीचे किए हुए अपनी जगह में जाकर ऑफिस का काम करने लग जाती हैं। अभी रूपल की ऑफिस की सहेली उसके पास आती है, बोलती रूपल मैडम की बातों को दिल पर मत लो, तुम कुछ ऐसा करो कि मैडम को तुम पर गुस्सा होने का कोई मौका ही ना मिले। तू एक काम कर, स्कूटी चलाना सीख ले, उसे ही ऑफिस आ जाया कर। सीमा पर मुझे स्कूटी चलाने से बहुत डर लगता है, कहीं मैं गिर गई और लग गया मुझे फिर क्या होगा। रूपल क्या तू जिंदगी भर इसी डर को अपने मन में बिठा कर रखेगी और तूने मन बना लिया कि तुझसे ये नहीं होगा, फिर क्या? डांट सुन मैडम की और क्या। सीमा रुक, क्या तू मुझे सिखाएगी स्कूटी चलाना? हाँ, कब से? कल से ही शुरू करते हैं स्कूटी सीखना। और हाँ रूपल को कोई बहाना नहीं चलेगा, तुम्हें सीखना ही होगा। अगले दिन सीमा स्कूटी लेकर आई और रूपल को सिखाने लग गई। रूपल थोड़ा गिरी भी और संभली भी, पर उसने कुछ ही दिन में स्कूटी चलाना सीख लिया। जब उसने पहली बार भीड़ में अकेले स्कूटी ड्राइव की, उसकी खुशी तो सातवें आसमान में थी, मानो उसने अपनी कोई कड़ी परीक्षा पास कर ली हो। रूपल अब स्कूटी से ही ऑफिस जाती थी। सीमा मैं किन शब्दों में तुम्हारा धन्यवाद करूं, तुमने मेरे मन से स्कूटी ना कभी सीख पाने का डर निकाल दिया, जिस वजह से आज मैं स्कूटी चलाना सीख पाई। ये कहकर रूपल गले लग जाती है अपनी सहेली सीमा के।